Good morning students, you all are welcome to my YouTube channel. Students, हम लोग अपनी Python सीरीज में Tuples कर रहे थे। Tuples में लास्ट लेक्चर जो आया वो Tuples की इंट्रो का आया, ठीक है। आज हम लोग करेंगे Tuples की इंडेक्सिंग, कि सिस्टम Tuples को इंडेक्स कैसे देता है वो देखेंगे आज हम, कि कैसे इंडेक्स प्रोवाइड किया जाता है, इंडेक्सिंग कहाँ से शुरू होती है, कहाँ पे एंड होती है, और आप एक इंडिविजुअल एलिमेंट को इंडेक्स की हेल्प से बुला कैसे सकते हो, ठीक है स्टूडेंट्स। तो इसके लिए चलते हैं भैया हम लोग अपनी कोडिंग स्क्रीन पे। ठीक है, तो आ गए हम लोग अपनी कोडिंग स्क्रीन पे। आज की जो हमारी हेडिंग है वो है indexing of a tuple in Python. अब जिसने मेरी लिस्ट की इंडेक्सिंग वाली वीडियो देखी है ना, उसको टपल की इंडेक्सिंग भी बहुत इजीली समझ आ जाएगी, क्योंकि देखो टपल और लिस्ट या किसी भी चीज की इंडेक्सिंग में कोई फर्क नहीं होता। आपकी जिस भी टॉपिक के पास इंडेक्स होते हैं, जैसे स्ट्रिंग के पास इंडेक्स है सेम प्रोसेस है, लिस्ट के पास इंडेक्स है सेम प्रोसेस है, और ऐसे टपल की इंडेक्सिंग भी सेम है, ठीक है। कैसे, जिससे मैं सैंपल के तौर पे एक टपल बनाता हूँ, यहाँ पे उस टपल का नाम रखता हूँ टी, ठीक है। और इस टपल में मान लो मल्टीपल एलिमेंट्स हैं, is equals to T is equals to circular bracket में 45, 78, 21, 90 एंड 56, इतने एलिमेंट्स हैं मान लो, ठीक। सारे इंटीजर्स हैं, ये इंटीजर की टपल है। तो अगर सर इंडेक्सिंग की बात करें तो भाई याद रखना कि बाय डिफॉल्ट जो लिस्ट में प्रोसेस था ना, वही सेम इंडेक्सिंग का रूल है इधर भी। यहाँ पे भी जो लिस्ट की टपल की इंडेक्सिंग शुरू होगी, बाय डिफॉल्ट पहला एलिमेंट जो है वो जीरो इंडेक्स पे होता है, दूसरा एलिमेंट जो है वन इंडेक्स पे होता है, तीसरा एलिमेंट टू इंडेक्स, चौथा थ्री, फोर, एंड इंडेक्सिंग पीछे से भी होती है स्टूडेंट्स, जिसमें कि लास्ट एलिमेंट कहलाएगा माइनस वन इंडेक्स पे, सेकंड लास्ट कहलाएगा माइनस टू पे, थर्ड लास्ट कहलाएगा माइनस थ्री पे, फोर्थ लास्ट माइनस फोर पे, क्योंकि पीछे से इंडेक्सिंग कहाँ से शुरू होती है स्टूडेंट्स, आपका माइनस फाइव, माइनस वन से शुरू होती है पीछे की इंडेक्सिंग, ये माइनस फाइव पे, ठीक। तो ये है नेगेटिव इंडेक्सिंग। और ऐसी इंडेक्सिंग मैंने आपको पढ़ाई थी लिस्ट के टाइम पे भी कि ऐसे पॉजिटिव होती है और ऐसे नेगेटिव होती है। और इसी में अगर मल्टीपल एलिमेंट्स हैं, मतलब अदर टाइप का, जैसे यहाँ तो सारे भाई टपल ऑफ इंटीजर्स है, ठीक, ये टपल ऑफ इंटीजर्स है। अगर यही टपल के अंदर एक दूसरी टपल आ जाती है, टपल के अंदर लिस्ट आ जाती है, तो बाय डिफॉल्ट उसको इंडेक्सिंग कैसे मिलती है वो भी मैं बताता चलूंगा, ठीक है। मगर अभी के लिए इतना याद रखो कि भाई एक लिस्ट को जैसे इंडेक्स सर ने पढ़ाया है बिल्कुल वैसे ही Tuples को चलता है, जीरो से फोर और पीछे से माइनस वन से फाइव तक, ठीक। अब मैं आपको एक कंसेप्ट एग्जाम्पल से समझाता हूँ कि Tuples कैसी कैसी बन सकती है और उसमें कैसे कैसे इंडेक्स होंगे।
सबसे पहले मैं एक टी वन नाम की टपल बनाता हूँ स्टूडेंट्स। इस टी वन नाम की जो टपल में, टी वन नाम की जो टपल है उसमें सारे इंटीजर्स रखता हूँ, दैट इज ऊपर वाले एलिमेंट्स रख देता हूँ, दैट इज 45, 78, 21, 90 एंड 56। ये हुई मेरी टपल ऑफ इंटीजर्स। यहाँ लिख भी देता हूँ कि ये जो है एक टपल ऑफ इंटीजर्स है स्टूडेंट्स, इंटीजर्स। इसके बाद एक टपल बनाता हूँ जो मिक्स्ड है, क्योंकि डेसिमल वेसिमल की भी सेम चलेगी। एक टपल बनाता हूँ जो मिक्स्ड है, दैट इज एक इंटीजर है तो एक स्ट्रिंग भी है प्रिंस, तो एक उसी में एक डेसिमल नंबर भी है 45.6, उसी में ट्रू भी है, मतलब एक बुलियन वैल्यू भी है। ऐसी टपल को क्या बोलते हैं? मिक्स टपल, मिक्स टपल, ठीक। और लास्ट एक टपल बनाता हूं जिसमें नेस्टेड का कंसेप्ट है, मतलब टपल के अंदर टपल या दूसरी लिस्ट है, दैट इज टपल है, टपल के अंदर एक तो इंटीजर है, इसी के अंदर एक लिस्ट है। अब लिस्ट हम पढ़ चुके हैं तो यहाँ पे ऑपरेट कर सकते हैं। लिस्ट में 45, 67, 21 तीन एलिमेंट है, इसी के अंदर एक स्ट्रिंग भी है प्रिंस, और इसी के अंदर स्टूडेंट्स एक दूसरी टपल भी है दैट इज 12, 19। तो ये टोटल कितने हो गए भाई? तीन Tuples हमने यहाँ पे बनाई, ठीक। पहली टपल ऑफ इंटीजर्स, दूसरी मिक्स टपल, तीसरी ये भी मिक्स्ड है मगर इस टपल के अंदर मैंने लिस्ट और टपल दोनों बना दिए, ये भी एक मिक्स्ड टपल ही है स्टूडेंट्स, ठीक है। अब मैं पहले ऊपर तीनों का किस्सा लिख देता हूँ, देखो इंडेक्सिंग का क्या प्रोसेस है, तीनों का लिख देता हूँ फिर चला के दिखाता हूँ। भाई पहला तो मैंने लिख रखा है, पहले टी वन जो है उसकी इंडेक्सिंग मैंने लिख रखी है, टी टू के बारे में भी लिख देता हूँ यहाँ पे, ये टी वन है आपकी, ठीक है। टी टू के बारे में लिख देता हूँ कि जो टी टू है, टी टू नाम की लिस्ट है, उस टपल है सॉरी, उसमें पहला एलिमेंट 45 है। मैं एलिमेंट्स को थोड़ा गैप पे लिखूंगा, हालांकि कोडिंग करते वक्त इन्हें गैप पे लिखा नहीं जाता है, ठीक है, थोड़ा गैप दे देता हूँ। पहला एलिमेंट 45 है, दूसरा एलिमेंट इसमें प्रिंस है, डबल कोट्स बंद, कॉमा, तीसरा एलिमेंट स्टूडेंट्स इसमें 45.6 है और चौथा एलिमेंट स्टूडेंट्स इसमें ट्रू है। जानबूझ के इतना गैप दिया ताकि इंडेक्सिंग क्लियरली दिखा सकूं। भाई इसमें पहला 45 है तो 45 का इंडेक्स 0 कहलाएगा अगर आगे से देखते हैं तो। इस पूरी स्ट्रिंग का इंडेक्स 1 कहलाएगा, इसका 2 कहलाएगा और इसका 3 कहलाएगा। और पीछे से इंडेक्सिंग की बात करें तो इसका वही माइनस वन कहलाएगा, ओ सॉरी माइनस वन नहीं, चार एलिमेंट है ना तो माइनस फोर, इसका माइनस थ्री, इसका माइनस टू और लास्ट वाले का माइनस वन, क्योंकि बताया था पीछे से इंडेक्सिंग माइनस वन से शुरू होती है। ये भी इंडेक्स क्लियर हुआ सभी को कि टी टू को ऐसे इंडेक्स मिलेगा। अब आते हैं टी थ्री पे। टी थ्री एक तीसरी टपल है हमारी, उसमें भी एलिमेंट्स थोड़ा गैप पे लिखूंगा। पहला एलिमेंट 45 है तो ये तो जीरो इंडेक्स है, सभी को पता है। दूसरा एलिमेंट इसमें एक लिस्ट है, दूसरा एलिमेंट इसमें एक लिस्ट है दैट इज 45 कॉमा, इसको भी थोड़ा थोड़ा गैप पे लिखता हूँ ताकि क्योंकि इनके भी सब इंडेक्स होंगे ना, 67 कॉमा 21 कॉमा, ठीक है। फिर एलिमेंट है प्रिंस, फिर लास्ट में एक टपल है जिसमें एलिमेंट है 12 कॉमा, इनको भी थोड़ा गैप पे लिखता हूँ क्योंकि इनके भी सब इंडेक्सेस होंगे। अब मैं पॉजिटिव इंडेक्स की बात करूँ स्टूडेंट्स, तो टपल में टी थ्री का जीरो इंडेक्स होगा 45, वन इंडेक्स होगा ये लिस्ट, पूरी लिस्ट, टू इंडेक्स होगा प्रिंस एंड थ्री इंडेक्स होगा ये टपल टी थ्री में, ठीक है। और क्योंकि इसके अंदर सब डेटा है तो इस वन इंडेक्स का जीरो इंडेक्स होगा 45, वन इंडेक्स होगा क्योंकि भाई लिस्ट के पास भी तो इंडेक्स होते हैं अपने 67, और थ्री टू इंडेक्स होगा 21। और स्ट्रिंग के पास भी इंडेक्स होते हैं, इसलिए यहाँ पे पी प्रिंस को भी अलग अलग इंडेक्स होंगे, मगर वो थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, मैं लिख नहीं रहा जीरो आर वन पे, तो इसलिए समझ जाना आपने स्ट्रिंग पढ़ी हुई है। और यहाँ पे टपल के पास भी अपने इंडेक्स होंगे जीरो एंड वन, ठीक है। और पीछे से इंडेक्सिंग की बात करी जाए तो पीछे से जो टी थ्री को इंडेक्स मिलेंगे वो मिलेंगे माइनस फोर, माइनस थ्री, इसको माइनस टू एंड इसको लास्ट वाले को माइनस वन। और इसमें भी सब इंडेक्सेस हैं, इस वजह से इसको मिलेगा 45 को minus three, minus two and minus one. Prince में वही माइनस उल्टे इंडेक्सिंग, और इसको मिलेगा माइनस टू और इसको मिलेगा माइनस वन, ठीक है। अब मैं आपको डेटा डिस्प्ले करके दिखाता हूँ क्योंकि सेम ही टपल है हमारी। मैं सबसे पहले तो प्रिंट करता हूँ टी वन का टू इंडेक्स। अब ऊपर के डायग्राम के बेसिस पे देखो टी वन के टू इंडेक्स पे क्या पड़ा है, ये आपका टी वन है, टी वन के टू इंडेक्स पे ट्वेंटी वन पड़ा है, मतलब मेरे आंसर में ट्वेंटी वन आना चाहिए, ट्वेंटी वन देखेंगे अभी रन करके। फिर मैं प्रिंट करता हूँ टी टू का थ्री इंडेक्स। अब टी टू के थ्री इंडेक्स पे देखो क्या पड़ा है भाई, ये टी टू है, इसके थ्री इंडेक्स पे ट्रू पड़ा है, तो आंसर में भी क्या आना चाहिए, ट्रू आना चाहिए, ठीक। नेक्स्ट प्रिंट टी थ्री का टू इंडेक्स या वन इंडेक्स। अब टी थ्री के वन इंडेक्स पे क्या पड़ा है, ये रहा आपका टी थ्री, टी थ्री के वन इंडेक्स पे पूरी लिस्ट पड़ी है, मतलब ये पूरी लिस्ट आनी चाहिए एज इट इज, ठीक है। कंट्रोल we देखेंगे अभी, प्रिंट टी थ्री का वन का टू इंडेक्स, टी थ्री के वन का टू इंडेक्स क्या आएगा, देखो भाई टी थ्री ये रहा, इस टी थ्री के वन पे क्या है, ये पूरी लिस्ट, इस वन के टू इंडेक्स पे क्या है ट्वेंटी वन, तो आंसर में फिर ट्वेंटी वन आना चाहिए, ठीक। और लास्ट में प्रिंट, एक नेगेटिव का भी केस देख लेते हैं, टी टू का, टी टू का माइनस थ्री, टी टू के माइनस थ्री पे क्या पड़ा है भाई? प्रिंस पड़ा है, ठीक है। टी टू के माइनस थ्री पे प्रिंस पड़ा है। अब इसकी भी तो इंडेक्सिंग होती है आगे और पीछे से, तो आगे जीरो, आगे जीरो से शुरू होगी स्ट्रिंग की, तो पी होगा। तो मैं एक काम करता हूँ, टी टू के माइनस थ्री का जीरो इंडेक्स, आंसर में लेटर पी आना चाहिए। करके देखें, हैश, आंसर में लेटर पी आना चाहिए, ठीक। अब मैं इस कोड को रन करूंगा और आप लोग आंसर मैच कराना। रन करते हैं कोड को। ये देखो स्टूडेंट्स, मैं इसे स्क्रॉल कर देता हूं, आंसर मैच कराओ। पहला 21, दूसरा ट्रू, तीसरे में लिस्ट, चौथे में 21, पांचवें में पी। तो होप सभी को इंडेक्सिंग का कंसेप्ट क्लियर हुआ होगा कि कैसे इंडेक्सिंग चलती है, ठीक है। अगर किसी को टपल की इंडेक्सिंग में कोई डाउट भी रह गया है ना, तो आप लिस्ट की इंडेक्सिंग वाली वीडियो देख लो, उसमें भी डाउट रह जाता है तो स्ट्रिंग की इंडेक्सिंग वाली वीडियो देख लो। क्यों? क्योंकि भाई तीनों की इंडेक्सिंग, इंडेक्सिंग किसी भी चीज की होती है ना, उसमें कोई फर्क नहीं होता, सेम ही होती है इंडेक्सिंग, सबका ऑलमोस्ट कंसेप्ट सेम है। टपल का भी, स्ट्रिंग का भी, लिस्ट का भी, जो वहां पड़ा है यहीं यहाँ पे भी है, इंडेक्स में कोई फर्क नहीं है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो होप सभी को आज की वीडियो क्लियर हुई होगी, आज का टॉपिक क्लियर हुआ होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक कर दिया करो और अपने फ्रेंड्स में जितना ज्यादा से ज्यादा शेयर कर सकते हो प्लीज शेयर कर दो। Thank you, have a nice day.